सो गाइज़ आप लोग भी कंफ्यूज हैं क्या POCO के फ़ोन में और moto के फ़ोन में कि कौन सा फ़ोन आपको लेना चाहिए और कौन सा फ़ोन ज़्यादा बढ़िया दोनों में से। तो दोस्तों यार आपको इसका सोल्यूशन इस वीडियो में मिलने वाला है दोस्तों। तो मैं डिटेल में आपको इनका कंपैरिजन करके बताऊंगा कौन सा फ़ोन आपके लिए बेस्ट रहने वाला है और किसके फीचर्स किससे बढ़िया हैं, POCO के फ़ोन के या फिर moto के फ़ोन के। तो दोस्तों जल्दी से करते हैं वीडियो को स्टार्ट बिना बिना टाइम वेस्ट करे। बट उससे पहले कैसी छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं दोस्तों तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो हमारे चैनल को। हमारा टारगेट है हंड्रेड के सब्सक्राइबर्स का, जो कि बहुत दूर अभी बट हो जाएगा। सो इस let's start today's video. So दोस्तों ये हमारे पास दोनों फ़ोन्स हैं, Moto G thirty four five G versus Poco M six Pro five G. दोस्तों दोनों काफ़ी ज़्यादा एक मतलब शानदार फ़ोन्स हैं, इनकी प्राइस भी काफ़ी बढ़िया है एंड इनके फीचर्स भी काफ़ी कमाल के हैं इस बजट रेंज में। दोस्तों चलते हैं, करते हैं स्टार्ट इनका कंपैरिजन। सो यार दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल हम बात करेंगे प्राइस से शुरू करते हैं, है ना। तो दोस्तों moto का फ़ोन आपको मिल जाता है बारह हज़ार रुपये का। सो दोस्तों moto का आपको मिलता है बारह हज़ार का। सेम दोस्तों आपको मिलता है POCO का भी बारह हज़ार रुपये का। तो गाइस प्राइस दोनों का सेम है, बट यहाँ पे देखिए moto में आपको मिलता है eight G B RAM one twenty eight G B storage in बारह हज़ार रुपये, और वहीं पे दोस्तों आपको POCO में मिलता है six G B RAM and one twenty eight G B storage, जो कि दोस्तों इसमें आपको रैम कम मिल रही है। तो यहाँ पे moto का गाइस मैं एक नंबर दूंगा ज़्यादा रादर देन POCO को, तो आप लोग ये भी चीज़ याद रखें। नेक्स्ट केस बात करें डिस्प्ले की, तो दोनों में दोस्तों एलसीडी डिस्प्ले आपको मिलने वाली है यहाँ पे, और moto का डिस्प्ले दोस्तों 6.5 इंचेस की रहने वाली छोटी सी छोटी डिस्प्ले होगी। वहीं पे POCO का डिस्प्ले 6.79 इंचेस की, अप्रॉक्सीमेटली 6.5 और 6.8 इंचेस, इतना दोनों में फ़र्क है दोस्तों। मतलब कि इतना सा फ़र्क I think आपको आ जाएगा इन दोनों में। एंड गाइस रिफ्रेश रेट की बात करें तो हमारे पास गाइस moto में 120 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट है दोस्तों, यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। एंड वहीं पे गाइस हमको POCO में मिलता है 90 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट। तो यहाँ पे थोड़ा डिस्प्ले बेशक छोटी दोस्तों, बट इन्होंने रिफ्रेश रेट काफ़ी अपना ज़्यादा दिया है रेदर देन POCO से। तो यहाँ पे दोस्तों एक पॉइंट मैं दे सकता हूँ moto के फ़ोन को रेदर देन POCO को। गाइस आपके सामने बिल्कुल डिटेल में फीचर डिस्कस कर रहा हूँ, मैं कोई ऐसे बाइस नहीं बता रहा हूँ अपना व्यू, ठीक है। आपके सामने फीचर है गाइस, आप लोग खुद भी जाके चेक कर सकते हो। और नेक्स्ट दोस्तों कैमरा की बात करें तो दोनों में गाइस पीछे डुअल कैमरा रहने वाला है, प्लस फ्रंट में एक कैमरा रहने वाला है दोस्तों। और पीछे वाला कैमरा जो प्राइमरी कैमरा गाइस वो रहेगा फिफ्टी एम पी का। दोनों फ़ोन्स में दोस्तों सेम है, POCO में भी और moto में भी, प्लस छोटा कैमरा साथ में होता है एक, जिसका कोई बड़ा पर्पस होता नहीं, मैक्रो कैमरा उसको बोलते हैं, वो रहेगा दोस्तों दो दो एम पी का। एंड दोस्तों एक यहाँ पे बड़ी बात और आ गई, moto में गाइस फ्रंट कैमरा आपको मिलेगा 16 मेगापिक्सल का, वहीं पे दोस्तों POCO में आपको मिलेगा 8 मेगापिक्सल का। तो यार दोस्तों ये भी एक बहुत बड़ा डिफरेंस देखने को यहाँ पे हमको मिल सकता है, ठीक है दोस्तों। क्योंकि आप खुद देखो यार कि कैमरा फ्रंट ऐसे बहुत एवरेज क्वालिटी होती है। मैंने भी recently Poco M six five G simple वाला फ़ोन बाई किया था, तो उसमें मेरे को बड़े ही एवरेज क्वालिटी लगी उसकी कैमरा की। तो वहाँ पे गाइज़ आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि POCO वाले आपको कैमरा दे रहे हैं एट का, एंड वहीं पे गाइज़ हमको मिल रहा moto में सिक्सटीन एम पी का फ्रंट कैमरा भी, फ्रंट कैमरा दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ पे आपके सामने एक पॉइंट और जाएगा moto के ही खाते में रेदर देन POCO।
नेक्स्ट गाइस हम बात करने वाले हैं बैटरी की। दोस्तों बैटरी दोनों में पाँच पाँच हज़ार एम एच की बैटरी आपको मिलने वाली है, तो कोई इसमें डिफरेंस है नहीं। एक में गाइस एटीन वोल्ट का आपको चार्जिंग मिल जाएगा साथ में POCO में, और दूसरे में ट्वेंटी वोल्ट की चार्जिंग। तो यहाँ पे दोनों गाइस न्यूट्रल रहने वाले हैं, कोई बड़े इसमें फ़र्क है नहीं। नेक्स्ट गाइस प्रोसेसर की बात करें तो दोनों में स्नैपड्रैगन के ही प्रोसेसर्स हैं, बट जो एम सिक्स में है guys Snapdragon four generation second, और वहीं पे moto में रहने वाले स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव प्रोसेसर। तो इनके बारे में हम बाद में बात करते हैं, क्योंकि इनमें दोनों में डिफरेंस क्या आने वाला है और क्या इनमें फ़र्क है प्रोसेसर दोनों में। ऐसे नाम से दोनों सेम सेम लग रहे हैं, थोड़ा इनकी आई थिंक परफॉर्मेंस भी सेम रहने वाली है, बट इनको एंड में डिस्कस करेंगे। पहले गाइस हम बात कर लेते हैं अदर फीचर्स के बारे में। तो moto में दोस्तों हमको मिलता है एंड्रॉइड फोर्टीन, because ये फ़ोन अभी लेटेस्ट अभी रिसेंटली ही लॉन्च हुआ है, इतना पुराना है नहीं। जबकि POCO M6 थोड़ा गाइस पिछले साल का फ़ोन रहने वाला है, ये 2023 का, जबकि moto 2024 में आया, ठीक है। तो इसमें आपको मिलेगा एंड्रॉयड थर्टीन का सपोर्ट। दोनों में दोस्तों साइड माउंट फिंगरप्रिंट आपको मिलने वाला है, जो पावर बटन के ऊपर फिंगरप्रिंट होता है, ठीक है। Expandable storage up to one terabyte, ठीक है। दोनों में हाइब्रिड सिम स्लॉट आपको देखने को मिल सकता है, मिलेगा मतलब मिल सकता है क्या। POCO में रहेगा इस एम आई यू आई, और वहीं पे आपको तो moto में एंड्रॉयड का ही रहता है बस। एंड डॉल्बी एटमॉस स्पीकर आपको मिल जाएंगे moto वाले फ़ोन में, जबकि POCO में ऐसा कुछ भी नहीं है। एंड दोनों में देगा इस थ्री पॉइंट फाइव एम का जैक भी इन्होंने दे रखा है, तो आप ईयरफोन भी लगा सकते हो वायर वाले। दोस्तों ये थे इन सब इन दोनों फ़ोन्स के बेसिक फीचर्स। तो यहाँ पे दोस्तों मैं बात करूँ तो अगर एंड्रॉयड फोर्टीन आपको इसमें लेटेस्ट वाला मिल रहा है, ठीक है, moto में, तो दोस्तों यहाँ भी तो अगर देखा जाए तो moto का पलड़ा थोड़ा बाहर रहने वाला है रादर देन POCO. सो अभी गाइज हम बात करने वाले हैं इसके प्रोसेसर के बारे में। बाकी सारे फीचर्स आपने डिस्कस कर लिए, कैमरा से लेके डिस्प्ले से लेके इनके स्पेसिफिकेशंस तक। इस प्रोसेसर की बात करें तो देखो Snapdragon six ninety five versus Snapdragon four generation second, ठीक है। दोस्तों सीपीयू की बात हम करें तो स्नैपड्रैगन सिक्स नाइन्टी फाइव को मिलते हैं थर्टी टू मार्क्स, जबकि स्नैपड्रैगन फोर जेन को मिलते हैं थर्टी थ्री मार्क्स। मतलब दोनों का स्कोर बराबर ही है, बट थोड़ा सा ज़्यादा गाइस किसका है, POCO M6 Pro का स्कोर है थर्टी थ्री और दूसरे का गाइस स्कोर है MOTO G34 का थर्टी टू स्कोर, बट उतना फ़र्क है नहीं। बैटरी लाइफ की दोस्तों हम बात करें तो, तो भी यहाँ पे गाइस POCO का फ़ोन नाइन्टी वन पे है स्कोर हंड्रेड में से, और वहीं पे गाइस इसका स्कोर है एटी एट स्नैपड्रैगन का, तो यहाँ उसका सॉरी moto का। तो यहाँ पे गाइस हमारा विन कर रहा है कौन सा फ़ोन, POCO वाला फ़ोन, यस। एंड गाइस यहाँ पे गेमिंग की बात करें तो गेमिंग में दोस्तों हमारे पास सिक्स नाइन्टी फाइव वाला प्रोसेसर जो कि है moto का, उसमें ट्वेंटी फोर मार्क्स मिल रहे हैं इसको। और जो हमारा दूसरा guys Snapdragon four gen two Poco M six pro five G, उसमें गाइस नाइनटीन मार्क्स मिल रहे हैं। तो यहाँ पे हमारा गाइस फिर से moto जीत चुका है, बट पहले दो चांसेस में, बट बिल्कुल छोटा छोटा डिफरेंस से हमारे पास कौन विनर रहा, moto का फ़ोन। सो दोस्तों अभी एन टू टू बेंचमार्क के स्कोर की बात कर लेते हैं, तो वहीं पे हमको मिलता है कि इस moto के फ़ोन में forty four four lakh forty two thousand three ninety three, approximately four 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 forty two के रख लेते गाइस, चार लाख फोर्टी टू थाउजेंड। एंड वहीं पे गई स्नैपड्रैगन फोर जेन टू मतलब कि POCO M6 Pro में हमको मिलता है four four lakh twenty one thousand. तो इसका थोड़ा सा कम है दोस्तों AnTuTu benchmark score, but उतना भी कम नहीं है।
दोस्तों यार आई थिंक यही दोनों के फीचर्स थे, है ना। अब आप लोगों को डिसाइड करना है आपको कौन सा लेना है। अगर मैं अपना पर्सनल ओपिनियन दूँ दोस्तों, तो मैं तो यहाँ पे जाना चाहूँगा इस MOTO G34 के साइड में, क्योंकि इस moto में मेरे को हर चीज़ बढ़िया मिल रही है, जो बेसिक लेवल की चीज़ें हैं। कैमरा मेरे को अच्छा मिल रहा है फ्रंट, इसमें डिस्प्ले मेरे को अच्छी मिल रही, रिफ्रेश रेट मतलब ठीक है, एंड एंड्रॉइड 14 का सपोर्ट मेरे को इसमें दोस्तों को देखने को मिल रहा है। बाकी इस चॉइस इज़ योर्स, मैंने आपको सिंपल इसमें कंपैरिजन करके बता दिया। आप लोग देखो आपको कौन सा फ़ोन बाई करना है। एंड एक चीज़ और गाइस, जो हमारे पास डिज़ाइन है दोस्तों moto में, उसके पीछे गाइस आपको मिलेगा वीगन लेदर डिज़ाइन, इन्होंने इस पर लिख भी रखा है देखो। और मतलब कि पीछे आपको ऐसे ग्लास का फिर प्लास्टिक का पैनल नहीं मिलेगा, आपको मिलने वाला है वहाँ पे डिज़ाइन एक वीगन लेदर, लेदर वाला टच की फील आपको देगा मतलब वो। दोस्तों यार यही था आज के वीडियो में। आई होप कि आपको वीडियो में कुछ अच्छा लगा होगा। अगर आपकी हेल्प जरा भी हुई है तो दोस्तों प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दें। एंड गाइस अगर आप यहाँ तक देख रहे हो दोस्तों, थैंक यू सो मच यहाँ तक देखने के लिए वीडियो को। कुछ प्यारा सा कमेंट भी कर दो नीचे दोस्तों, एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर कर देना दोस्तों। Thank you so much for watching.